भक्ति तत्व क्या है? उसके कितने भेद हैं? उससे क्या लक्ष प्राप्त होता है? इत्यादी अनेक अनेक प्रश्ण हैं, जिनका समाधान आवश्यक है, तदर्थ अमारे सनातन धर्म में तीन प्रस्थान होते हैं। शुर्तिप प्रस्थान, स्मृतिप प्रस्थान और न्याय प्रस्थान इन तीन मार्गों के द्वारा, तीन उपायों के द्वारा किसी तत्व का निर्णय होता है। शुर्तिप प्रस्थान में उपनिशत हैं। उपनिशत बेद के उत्तरभाग का नाम है। बेद में दो भाग है, पूर्व भाग और उत्तर भाग। उत्तर भाग में उपनिशत हैं। पूर्व भाग में कर्मकांड है। अस्ती हजार बेद की रिचाएं पूर्व भाग में कर्मकांड संबंधी हैं। और सोला हजार उपासना संबंधी हैं। और चार हजार ज्ञान संबंधी हैं। तो शुर्ते प्रस्थान माने उपनिशत द्वारा जो तत्व का निरनाय हो वो सरवोच है। उसको सब को मानना पड़ेगा। जितने बेदांति नयाय सांख मीमान शापा तंजल बैसेशिक दर्शन शाष्ट्र हैं। इनके आचार्जों को भी शुर्तिप प्रस्थान माने उपनिशत का प्रमान मानना होगा। तभी उसको हम आस्तिक दर्शन कहेंगे, आस्तिक मत कहेंगे। और दूसरा है स्मृतिप प्रस्थान। ये स्मृतिप प्रस्थान शुर्ति के अनुकूल रिशियों ने लिखे हैं। शुरूति सम्मत है, उपनिशत से सम्मत है, लेकिन अनाध्यनंत, शाष्वत, पुन्दोष, शंका, पंक, कलंक से सर्वता, असंस, प्रिष्ट, बेद की तरह नहीं है। जैसे बेदव्यास ने गीता आद्ग्रंथ बनाए है, ये स्मृतिप प्रस्थान है। और नियाय प्रस्थान भी बेदव्यास का बनाया हुआ बेदान्त ग्रंथ है। जिसको शारीरिक भाष्य भी कहते हैं। ब्रह्मसूत्र भी कहते हैं। तो इन तीन प्रस्थानों के द्वारा हमारे यहां किसी तत्व का निरनय होता है। उसके अतिरिक्त जो मानवक्रित ग्रंथ हैं अर्थात माया धीन मानवक्रित वे हजारों है। एक गीता ग्रंथ पर हजारों अर्थ लिखने वाले हुए हैं। इसी कल जुग में हर भाषा में अलूल जलूल अपने मन के आईडिया के अनुसार अर्थ करकर के अनर्थ किया है लोगों ने। छोटी सी बुक है नगीता साथ सो असलोग हैं। ज्यादा परिश्रम नहीं है। हम महा भारत एक लाख असलोग हैं। पुराणों में चार लाख असलोग हैं। तो जो माया धीन मनुष्ट्रों के द्वारा रचित ग्रंत हैं। उसको तो भोले भाले लोग मानते हैं। लाखों अन्याई हैं। आज भी अपना एक संपरदाय बना लिया है। एक पंथ बना लिया है। और अपने फालोवर चेला बना बना करके और अपने बनाए हुए ग्रंत को प्रमाण। उनका बेद से, शाष्ट्र से, पुराण से यानि इन तीनों प्रस्थानों से कोई मतलब नहीं। तो उनसे हमसे भी कोई मतलब नहीं है। हम इन तीन प्रस्थानों के द्वारा भग्ति तत्व पर विचार करेंगे। बेद कहता है। कि देखो तीन तत्व हैं। इतजगेयम नित्मेवात पसंस्तम नातः परंबेद तब्यम्हिकिंचित भोक्ता भोग्यम प्रेरिता रंचमत्वा सरवं प्रोक्तं तिर्विधं ब्रह्ममेतत्व स्वेताश्यतरोपनिशत्व पहले अध्यायका बारहवा मंत्र। यह मंत्र कहता है कि तीन तत्व सनातन तत्व हैं चौथा तत्व न कोई था न है न होगा। एक का नाम भोक्ता, एक का नाम भोग्य, एक का नाम प्रेरग। भोक्ता भ्रह्म किसे कहते हैं? आत्मानम रथिनम बिद्धि, सरीरम रथमेवतु, बुद्धिम तुसारतिम बिद्धि, मना प्रग्रहमेवचा, इंडियान हयानाहुर, विशयांस्तेशु गोचरान, आत्मे इंडियमनो जुक्तम, भोक्ते त्याहुर, मनीशिना। कठो पनिशत, एक, तीन, तीन, एक, तीन, चार, और ये मंत्र पैंगलो पनिशत में भी है, चार, एक, दो, तीन, ये मंत्र कहता है, कि देखो जी, एक रथ है, और उसमें कुछ घोडे हैं, और घोडों के मुहसमें एक लगाम है, रस्ती, और एक ड्राइवर है, सारती, और एक मुसाफिर बैठा है उसमें, क्या मतलब, मतलब ये शरीर जो है, मनुष्य का, ये रथ है, और इसमें जो इंद्रियां है, ये घोडे हैं, दस इंद्रियां, और ग्यारहमी जो इंद्रियां है, मन और लगाम है, रस्ती, आप लोगों ने तांगे वगेरा में देखा होगा न, एक रस्ती, घोडे के मुह से लगी होती है, और ड्राइवर जो है बुद्धी है, और जो पेसिंजर है, यात्री है, वो आत्मा है, यह भगवान ने दिया है हमको, मा के पेट में, कितना बढ़िया रथ, और यह जो इंद्रियां है, यानि घोडे, यह सब रस्ती के अंडर में, कोई घोड़ा बत्तमीजी नहीं कर सकता, जिधर रस्ती इशारा करेगी, उधर ही घोड़े जाएंगे, और रस्ती भी कोई बत्तमीजी नहीं कर सकती, जिधर ड्राइवर रस्ती को घुमाएगा, उधर ही रस्ती घुमेगी, तो प्रमुक है ड्राइवर, यह है बुद्धी, और यात्री से कह रहे हैं, भगवान हमारे पास आजाना इशरत को लेकर, रेकन बुद्धी ने, यानी सारथी ने, शराब पी रखी है, नशे में है, तो नशे में होने के कारण, उसे यही पता नहीं है, कि जहां जाना है, वो किदर है, कभी राइट, कभी लिफ्ट, कभी किदर, कभी किदर, रशी को घुमाता है, और घोडों को घुमाता है, रथ को इधर, उधर, यह भोक्ता ब्रह्म है, और इस भोक्ता ब्रह्म को यह रथ जो दिया गया है, और इंद्रिय मन बुद्धी में जो पावर दी है, उसका नाम प्रेरक भगवान, और एक और है शक्ति, जड माया, यह शरीर, यह जड है, जब आत्मा निकलती है ने, जिसे आप कहते हैं मर गया, तो अपने साथ इंद्रियों को भी ले जाती है आत्मा, मन को भी बुद्धी को भी यह तीनों साथ जाते हैं, साज़दा असमाच छरीरा दुत्क्रामती, सहाई बैताई सरबै रुत्क्रामती, कौशित की उपनिशत, तीन चार, ग्रिहीत त्वईतान संज्याती, गीता पंद्रा आठ, यह सब को साथ लेके सूक्ष्म शरीर जाता है, यानि एक शरीर आपको दिया जाएगा, पहले उसके साथ सूक्ष्म इंद्रिया, सूक्ष्म मन, सूक्ष्म बुद्धी, यह सब हिसाब बैठा करके, तब शरीर से आत्मा निकलता है, तो यह पंच महाभूत का शरीर जड़ है, माया का रह जाता है, तो इस प्रकार यह तीन हुए, ब्रह्म और माया, और तीसरा जो है हम लोग है, या तीसरा अब हमको भगवान के पास जाना है, भगवान के पास क्यों जाना है जी? हम भगवान को ही चाहते हैं, इसलिए जाना है, भगवान को? कितने लोग भगवान का नाम भी नहीं जानते? अजी नहीं साथ चाहते हैं, लोग के नहीं सब इद्देत योन राम मनुब्रत हाँ, बालमी का चैलेंज है, संसार में ऐसा कोई व्यक्ति न था है न होगा, जो भगवान से प्यार न करता हो, हैं? और माया से प्यार हम कर रहे हैं सो? नहीं, नहीं, माया से कोई प्यार नहीं करता, सब भगवान से प्यार करते हैं, जानती हूँ, माया के पास क्या है? दुख, असान्ति, अथिप्ति, अपूर्णता, अज्ञान, अंधकार, कोई चाहता है इन चीजों को, कोई एक आजमी लादो सारे बिश्व से, या कुत्ता बिदली कड़ा, कोई लादो, जो इन चीजों को चाहता हो, नहीं, सब चाहते हैं भगवान को, भगवान के पास क्या है? आनन्द, ज्ञान, शान्ति, त्रिप्ति, उर्णता, दिव्यता, नित्यता, ये चाहते हैं सब के सब, अब भगवान शब्द न बोलो, उसका परियाए बाची तु चाहते ही हो, अरे उसको मत कहो अपने पिता की बीबी, माता जी कह दो, बात तो वही है, उसमें क्या अंतर हो गया? तुमको मा का दूद तो चाहिए न, बस इतने से मतलब है, उस मा का नाम अजारों रकरका है, हमारे संसार में भी लोग, हमारे कुछ सब्संगी जानते हैं, एक परचारक दो हैं उसके बेटे, वो अपनी मा को भावी कहते थे, भावी, बहुत डाटा मैंने जब उनके घर गए, तिम लोगों को शरम नहीं आ थी, बड़े-बड़े हो गए, और भावी कहते हो मा को, कहें वो हमारे चाचा जी कहते थे, तो साब कहने लगे, कोई बहिंजी, कोई बववा जी, कोई कुछ नालग अलग सब लोग बोलते हैं, अरे कुछ बोलो मतलब तो मा से है न, हाँ मतलब तो मा इसे है, साब का एक मतलब है, मा का दूद पीना है, तो उसी प्रकार सब भगवान के भगत हैं, ना समझी से हम उनके पास जा नहीं सके, बस इतनी सी बात है, रास्ता गलत हो गया, चाहते हैं सब एक चीज, घोर मूर्क और ब्रहस्पती ब्रह्मा, सब एक चीज चाहते हैं, तो अब पता लगाना है, ओ सही मार्ग क्या है, बस इतनी एक बात, तो बेद ने कहा, यस्य देवे पराभक्तिर, यथा देवे तथा गुरव, तस यहिते कथिताह यर्था, प्रकाश्यन्ते महात्मना, देखो जी, भक्ति करनी होगी, भगवान की, भक्ति, भक्ति शब्द का क्यारत है, मन का समर्पण, बस मन, हमारे संपूर संसार में, अनेक मत हैं, अनेक पंथ हैं, भगवान की भक्ति के लिए, लेकिन बस एक पहला पॉइंट गडबड है सबका, कौन करे भक्ति, मन, मन नहीं कर रहा है भक्ति लोगों की, इंद्रियां करती हैं, आख करती हैं, कान करते हैं, रसना करते हैं, तीन प्रमुक, आख से मंदिरों में घूम रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं, चारो धाम, कहां गए थे, देखने, क्या देखने गए थे, ठाकुर जी को, क्या ठाकुर जी, मूर्ती, उस तो आपके बगल में घर के हैं, एक मंदर, अरे दे ये तो ऐसे ही ठाकुर हैं, वो ठाकुर, जगनाज जी, वो, पहाड पर वाले, बद्र का अश्रम, वो बड़े ठाकुर जी हैं, ठाकुरू में भी छोटे बड़े होते, सही बटा होता है, एक बटे चार, एक बटे आठ, एक बटे दस, ऐता है क्या, नहीं जी, ऐसा तो नहीं है, पूर्ण मिदम, पूर्ण मद, पूर्णात, पूर्ण मुदच्यते, पूर्णस्य, पूर्ण मादाए, पूर्ण में वावस्ष्चते ब्रहदारिन को पनिशत 5.1.1 उतो सरबत्र परिपूर्ण है प्रभु ब्यापक सरबत्र समाना समान रूप से सरबत्र प्यापक है जैसे गो लोग में है ऐसे नरक में है ऐसे ही महापुरुशों के हुड़दे में है और ऐसे ही राक्षसों के हुड़दे में भी बैठा है निरंतर एक लाख गाली दो वो हुड़दे से नहीं निकलेगा बड़ा बेहया है हम समसार में किसी को दस बीस गाली दे तो वो उसके घर जाएगा दो बारा भला एक गाली में और मामूली दे दे गाली गेट आउट हरे हमसे कहा गेट आउट अब मैं उसके घर कभी मरते समय भी नहीं जाऊंगा अरे गेट आउट का मतलब क्या होता है हमारे दर्माजे से बाहर चले जाओ तो क्या हो गया है गाली है कोई हे वे बड़ी इंसल्ट है आपको मजा कूछता है हे हमारा साला हमसे कहदे गेट आउट और फिर मैं उसके घर जाऊंग और भगवान कैसे हैं हमारे दिन रात गाली देते हैं लोग भूले हुए हैं कुछ मतलब नहीं है अमारा बेटा मर गया है कैं भगवान भगवान करते कि उसके साथ बेटे थे आठमा हो गया हमारे यह कही था मर गया क्या है भगवान अगवान की बात करते हैं वो सुन रहा है नोट कर रहा है आपको भी इसी प्रत्वी पर चलने की यही जल पीने की यही पदार्थ खाने की रियायत है छूट है गाली दिये जाओ हम तुमको सब कुछ देंगे उसी प्रकार जैसे अपने महापुरुशों को देते हैं हमा संसार वाला अगर कोई अपमान करे बेटा बाप ओ लोग घर छोड़के भाग जाते हैं तो वो भगवान सब के हरदय में बैठा है इतनी बड़ी कृपा और यही नहीं कि अच्छे आद्मियों के अरे प्रहलाद से फिरन कश्पू ने कहा तेरा भगवान मेरे राक्षस के घर में है उनका है इसके एक एक कण में है मेरा भगवान पिता जी इस खंबे में भी है यह है मारा गदा खंबे में ठाकुर जी कहते हैं गदे मैं हूँ सब जगे हूँ मैं तैलम तिलेशू तैलम तिलेशू काश्ठेशू बन्नि छीरे यथा घृतम गंधा पुष्पेशू भूतेशू तथैवा हम यवस्थिता बासदेवो पनिशत पहले अध्याय का पहला मंत्र जैसे तिल में तेल जैसे लकडी में आग जैसे दूध में घी जैसे फूल में गंध आएसे ही में सब जीवों में निरंतर बैठा रहता हूं भगवान करते हैं एको देवस सर्वभूतेशू गूड़ा और भूतेशूई नहीं सर्वभ्यापी सर्वभूतां तरात्मा स्वेता स्टरोपनिशद छे ग्यारा और ये गोपालतापनियों पनिशद में भी ये मंत्र है अठारा तो बेठ ने कहा कि जैसी भक्ती भगवान के प्रति हो ऐसी गुरू के प्रति हो तो तुमको वो भगवान वो आनंद वो शांती कुछ नाम ले लो मिल जाएगा ये इतना इंपॉर्टेंट मंत्र है कि सुबालो पनिशद में भी है सोलावे अध्या का पहला मंत्र योग शिखो पनिशद में भी है दूसरे अध्या का बाइसवा मंत्र शाठ्याइनी उपनिशद में भी है सैथिस्वा मंत्र केवल भक्ति मुंड को पनिशद ने भी आकर कहा उपासते पुरुषम ये यकामास्ते शुक्रमे तदाटी बरतंत धीरा आप दुख से असांती से छुटकारा पाना चाहिते हैं आनन्द चाहिते हैं तो समस्त कामनाओं को छोड़ कर दो मन को भगवान में अर्पित कर दो मन को मन को क्योंकि मनेव मनुष्याणाम कारणं बंधमोग चयो हो ब्रह्मब बिंदू उपनिशद का दूसरा मन्त्र और ये मन्त्र मैत्राइणी उपनिशद में भी है छटमे अध्याय का चौंतिस्वा मन्त्र केवल मन और कुछ नहीं चाहिए मुझको बाणी से भी मत बोलो राधे राधे राम राम बहरे हो कुछ सुनने की जरूरत नहीं अंधे हो कहीं जाने की जरूरत नहीं मैं अंदरे को हूँ प्रलाद ने कहा था कोत प्रयासो सुरवाल काहरे रुपासने स्वेहरी दी छिद्रभत सता साथ साथ 38 अरे मैं तो सब के हुड़े में हूँ कहीं जाव मत हाँ सुना तो है लेकिन बड़े बड़े बैशन और शाइव शाग रियलाइज नहीं करते हैं मानते नहीं आप लोगों में कितने मानते हैं मानने का मतलब निरंतर मानना वह अंदर बैटे हैं वह अंदर बैटे हैं एक करोड एक अरब एक खरब रुपया वाला किस तरे लोगों को देखता है और चलता है और वह अंदर बैटा है यह फिलिंग अगर हमको हो हम मेरे बराबर कौन है वह बैटा है कोई गलत बात आप सोच नहीं सकते सोचा हाँ किसी के खिलाफ हाँ बास नास्तिक हो गए भूल गए है वो बैटा नोट कर रहा है अगर यह याद रहता तो कोई गलत बात न सोचते न करते मा के खिलाफ, बाप के खिलाफ, बेटे के खिलाफ, बीबी के खिलाफ, पती के खिलाफ, गुरू के खिलाफ, भगवान के खिलाफ तक आप सोच जाते हैं तो आप कहा मानते हैं सदा सदा जैसे आप ये मानते हैं, मैं पुरुष हूँ, इस्त्री मानती है, मैं इस्त्री हूँ, तो सदा मानती है न? एक सेकंड को कभी कोई इस्त्री नहीं मानती, मैं पुरुष हूँ, एक सेकंड को कोई पुरुष कभी नहीं मानता, मैं इस्त्री हूँ क्या? डाउटे तो फिर आप ये सदा क्यों नहीं मानते वो मेरे हदय में बैठा है बेद कहता है अगर तुम ये मान लो सदा क्यों मेरे अंदर बैठा है बस अगवत प्राप्ति हो जाए कुछ नहीं करना लेकिन सदा माने रहो प्रति सेकंड फिर तुम शुद्ध हो जाओगे क्योंकि गल्प चिंतन करोगे ही नहीं तो बेद कह रहा है बंधन और मोक्ष का कारण मन है शाठ्याईनी उपनिशत्ने भी ये मंत्र है मनेव मनुष्याणाम कारणं बंधमोक्षयो चेतक खल्वस्त बंधाय मुक्तए चात्मनो मतं मनप्परम कारण मामनंती भागवत मैं तेई उपनिशत्ने भी ये मंत्र है चित्तमे वहिसंसा रहा मन ये वहिसंसा रहा तेजो बिंदूपनिशत्ने भी ये मंत्र है पाच अठान्नवे मन ही भक्ती करने वाला है बेद कहता है देखो भक्त गम्यम परं तत्वम योग शिको पनिशत्तीन तेईस मामनुस्मर्तस्चित्तम् मै एवप्रबलीयते योग शिको पनिशत्तीन पचीस सरवेंद्रिय गुणा भासं सरवेंद्रिय भिबर्जितं सरवस्य प्रभुमीशानं स्वेताश्चत रोपनिशत्तीन सत्त्रा भावग्राहिय मनीडाख्यम भावा भावकरम शिवं स्वेताश्चत रोपनिशत्त पाच्चाउदा जो ब्रह्माणं विदधाधि पूर्भं स्वेताश्चत रोपनिशत् छे अठारा तपप्रभावाद् छे यक्कैस स्वेताश्चत रोपनिशत् अतततनूर्नतदामोस्नुतेद्यम सुदर्शनोपनिशत् का पहला मंत्र इस सम मंत्र कह रहे हैं कि भक्ति सेही भक्ति रेवाइनम नयत् भक्ति रेवाइनम दर्शयत् भक्ति रेवाइनम पस्यत् भक्ति रेवाइनम गमयत् भक्ति बशापुरुषो भक्ति रेव भूयत् माठरशुर्ति भक्ति से ही वो तत्प मिलेगा जिसे हम सब चाहते हैं आध्या गमज्यदि स्रबत सहस्रणी भी रूति भी रिग्वेद रोकर पुकारो वो आ जाएगा इतना सरल कुछ करना वरना नहीं स्वार्ग पाना हो है बहुत कुछ करना है कड़े कड़े नियम ग्यान मार्ग में जाओ और कड़े नियम अरे संसार का कोई सामान चाहो वहाँ भी नियम नियम का उल्लंगन हुआ बात दंड मिलेगा कोई ब्यक्ती शरीर के खिलाप बगावत कर दे दंड मिलेगा ज्यादा खा गए हां भोगो खाए ही नहीं काई दिन से हां भोगो महात्मा बुद्ध ने सोचा खाना पीना बंद करो हार ध्यान करो आठ दस दिन नहीं खाए चक्कर आने लगा तो कुछ इस्त्रियां जा रही थी गाना गाते हुए उनका गाना था कि आए गवईये तानपूरा का तार कसके गाया कर अगर तानपूरे का तार कसेगा नहीं कोई तो आवाद नहीं आएगी लेकिन इतना न कसके तार तूट जाए महात्मा बुद्ध ने सुना एगाना उन्होंने कहा ये बेपढ़ी लिखी आउरते इतनी बारी बात कहे गई हाँ गीता में भी लिखा है ना अत्यस्नतस्त जो गोस्ति नचैकांत मनस्नता युकताहार बिहारस्य युकतचेश्टस कर्मशू छे सोला छे सत्रा अत्याहारमनाहारम अमृत नादो पनिशत अधिक खाओगे दंड मिलेगा नहीं खाओगे दंड मिलेगा जागोगे लगातार कई दिन दंड मिलेगा लगातार सोते रहोगे दंड मिलेगा यह प्रिक्रती ही दंड देती है भगवान उगेरा का नंबर तो बाद में आएगा देखो इतना मेडिकल आपके लिए बताया जाता है इतने सारे बिटामिन होते है इतनी कैलोरी होती है हिसाप का ठीक ठीक प्रोटीन हिसाप कम्प्लीट रखो लड़ा गर्वड हुआ धंड मिलेगा ओ डाक्टर को भी नहीं छोड़ेगा ओई हो तो मन ही एक मार्त्र बंधन और मोक्ष का कारण है योदेव मुत्तरावunted मुपासाते सनातनम अथर्व बेद कस्यनूनं कतमस्या मृतानाम तम महेचारुदेवस्यनाम रिक बेद अगनेर बयं प्रसमस्य मनाम हे चारुदेवस्य नाम रिग बेद तमस्माकं तवस्मसी रिग बेद तस्टते भक्तिमान सस्याम अथर्ब बेद ये सब बेद मंत्र कहरें केवल भक्ती एक मार्ग है और कोई मार्ग नहीं कैसे करें भक्ती ओभी कह दिया बेदान ते आसीनस संभवात चार एक साथ ध्याना च चार एक आठ अचलत्पम चाप एक च चार एक नो स्मरंति च चार एक दस्त यत्तरी काग्रता तत्रा विशेशाथ चार एक ज्यारा आप्रणा तथा पिद्रिश्टम चार एक बारा अप संदाधने प्रत्यक्षानुमाना भ्याम तीन दो तेस इस सब स्वेताशत रोपनिशत के देवदान्त के इस दान्त है इस सब मैंने आपको बेदान्त के सूत्र बताएं उपासरा करने के लिए ये जीव के विशय में जो कुछ भोले लोग कहते हैं कि केवल भगवान नहीं तो है जीवों कहां आगया आपने एक तांगडा दी जीव की आईसा भी है बेद में है तत्वमासित क्या मतलब तू ब्रह्म है बेद कह रहा है छे आठ साथ चांदो ग्योपनिशत अहम ब्रह्मास में ब्रहदारन्यकोपनिशत एक चार दस इशा वाष्ट मिदग्वं सर्वं इशा वाष्ट्योपनिशत सर्वं पुरुखे वेदं भूतं भव्यं भवच्यत भागवत्वी कहती है दोच्छा पंद्रा उरुखे वेदं भूतं भव्यं सब कुछ द्रभ्यं कर्मच कालश्चा सभावो जीवेवच बासुदेवात परो ब्रह्मन नचान्योर्थोस्तितत्पता दो पाच्चाउदा भागवत्वावत्वा बहुनाईतेना किम ज्यातेना तवार्जुना विष्टभ्या हमिदम कृष्ण मेकांशे नस्तितो जगत गीता दस बैयालिस पादोस्य विश्वा भूता नित्रपादस्या मृतन दिवी पुरुष्टूक्त का तीस राह भागवत्वावत्वा दो चे अठारा सत्त्रवेद के दे एक ब्रह्म है एकम सद्विप्रा भहुधा बदंती एकम संतं भहुधा कल्पयंती एक है हाँ यह भी कहा है आओ दो है यह भी कहा है द्वास परना सविजा सखाया समानम बरिक्षम परिक्षत बजाते स्वेता स्टरो पनिशत चार छे और तीन तो मैंने आपको बताया है सब सही है क्यों इसलिए कि जो दो बचे ब्रह्म के अलावा जीव माया यह ब्रह्म की शक्ति है शक्ति भू मिरा पोनो लोवा युक्खम्मनो बुद्धिरे वच अहंकारे तीयम्मे भिन्ना प्रिकृत रस्चदा परेजमितस्वन्याम प्रिकृतिम बिद्धिमे पराम जीव भूताम महाबाहो येदम धार्जते जगत साथ चार साथ पांच गीता ये माया और जीव ये भगवान की शक्ति है जीव पराशक्ति माया अपराशक्ति शक्ति पेना अंशत्पम ब्यंजयत शक्ति होने से अंश कहा जाता है शक्त पुरेश्वमिष्व भहिरंतरसं बरणं तव पुरुषं बदांत्यकिल शक्ति धितों शक्तं दस सत्तासी बीश भागवत अंश है सब जीव भगवान के अंशो नाना ब्रेपदेशाथ चलो बेदांत में बेदांत कह रहा है दो तीन बयादिस और इसको सिद्ध करने के लिए मंत्र बरनाच्च आपिचाश मर्जते प्रकाशा दिवत नईवंपरा यह जीव भगवान का अंश है तो भेद भी है अभेद भी है बेद भ्यास ने कहा ये लोग बहुत बीमारी पैदा करेंगे हमारे बाद में यानि शंक्राचार्द वगेरा तो पहले ये उन्होंने बड़े डिटेल में तमाम सूत्र बना दिये कि बहुत बड़ा भेद है भेद भ्यपदेशाद एक तीन चार भेद भ्यपदेशाद चा एक एक अठारा भेदभ्यपदेशाद चान्य एक एक बाइस उभ्यपदेशाद त्वहिकुंडलवत तीन दो छब्यपदेश अधिको पदेशाद तीन चार आठ शुशुप्त उतकान्ते और भेदेन एक तीन तेतालिस पत्याद शब्देव्यपदेशाद एक तीन चावालिस इस्थित्यदनाभ्यांच एक तीन चा इन तमाम वेदांत सूत्रों में बिदव्यास्त ने सिद्ध किया कि बहुत बड़ा भेद है और लॉजिक से भी सिद्ध किया देखो उतक्रान्त गत्या गतीनाम दो तीन बीस जीव शरीर छूटने के बाद जैसा मैंने बताया कोशित की उपनियसत के द्वारा जाता है तो अगर जीव ही ब्रह्म है तो मरने के बाद कहां जाता है क्यों जाता है आप कहते हैं जैसे घड़ा है फूट गया तो आकाश हो गया ऐसे ही जब शरीर छूट गया जीव का तो उसको ब्रह्म हो जाना चाहिए हो जाता है कर्म फल भोगने और ये वई के चासमाल लोकात प्रयंति चंदरमस मेवते गच्छंति कोशित की उपनियसत एक दो और तसमाल लोकात पुनरेत्यसमे लोकाय कर्मने ब्रहदारन कोपनिशत चार चार छे फिर आता है जन्म लेता है जीव उब्रह्मने ये उत्क्रांत गत्या गतीनाम दो तीन बीस स्वात्मनाच उत्तरयो नाणु अताच्छुते रिति चेन्न इतराधिकारात स्वशब्दोन्माना अभ्यांच अभिरोधस्चन्दनवत अवस्थित बैशेश्याजित चेन्न अभ्युपगमातिर्दिही गुणाद्वालोकवत ब्यतिर्योको गंधवत तथाच दर्शयत पृत्गुपदेशात ये इन सब सूत्रों में सिद्धिक्या की जीव शरीर छोड़ने के बाद निकलता है फिर उपर जाता है फिर कर्मफल भोगता है फिर जन्म लेने आता है तो जीव ब्रह्म नहीं है उससे बिन्न है लेकिन एक बात बताओ कि जब जीव ब्रह्म को पा लेता है तब तो ब्रह्म हो जाता होगा नहीं जगत व्यापार भरजम चार चार सत्रा बेदान भोग मात्र साम में लिंगाच्च चार चार एककैस बेदान इन दो सूत्रों में बताया कि खाली अपना आनंद अपना ज्ञान अपना जीवन भगवान दे देते हैं लेकिन स्रिष्टी करने का काम किसी महापुरुष को नहीं देते हैं स्रिष्टी स्वयम करते हैं और स्रिष्टी में ब्याप्त होते हैं और सब के हिर्दय में ब्याप्त होते हैं और सब के कर्मों का हिसाब रखते हैं और पूर्वजन्म के कर्म के अनुसार त्रेरना देते हैं इत्वाम सारा काम करते हैं वो महापुरुष को नहीं देते, यह काम स्वयम करते हैं, यह भेद हैं, और जीव नित्यदास है, वो स्वामी नहीं बन जाएगा, फिर तो कितने भगवान हो जाते, अगर प्रतेक जीव महापुरुष बनने के बाद भगवान बन जाए तो फिर निरे भगवान हो जाएंगे ऐसा कैसे होगा फिर वो बेद मंत्र क्या है एक और उद्रो नद्वितियायत अस्तुर्ट याइमानी सत इसनी भी वो शाषक है नियामक है गवर्नर है जब सब भगवान हो गए तो कैसे एक गवर्नर होगा ऐसा नहीं वो नित्य है हम लोग भी नित्य है ये बराबरी वो चेतन है हम भी चेतन है ये बराबरी है लेकिन अधिकन्स भेद निर्देशात दो एक बाइस बेदान्त अश्माद वच्य तदन उपपत्ति ही दो एक टेस हम में उनमें अनंत अंतर है वो सर्वशक्त बिमान है हम थोड़ी सी शक्ती रखते हैं दस बीच क्विंटल भी नहीं उठा सकते हम छोटा सा भी काम करते हैं सफलता मिले ना मिले डाउट है और वो सत्य संकल्प है सोचा संसार बन जाओ बन गया है बोला भी नहीं संसार का प्रले हो जाब हो गया हम कैसे मुकाबला करेंगे उसका माया बाद मदा अंधकार मुषित प्रग्योश यस्माद हम ब्रह्मा स्मीत मुहर मुहर बदसिरे जीवत्प मुनुमत्तवत एक परमहंस ने कहा आए मूर्ख जीव तु कहता है मैं ब्रह्म हूँ देखकार है आईश्वर्जमतवकुत्र तेरा आईश्वर्ज क्या है यूनान में एक फकीर के पास एक राजा गया उसने कहा मेरा इतना बड़ा राज्य है तो दुनिया का नक्षा मंगाया उसने और उसने कहां है तेरा इसमें राज्य तो एक बिंदी लगा दिया ए बैस तु इसी का अंकार करता है हमारे गौड तो अनंत तोड़ी ब्रह्मांड के मादिक है बाग दिख मंगा और हम लोग एक लाक है एक करोड हो गया एक करम हो गया एक मौल्ला भी नहीं खरीद सकते क्या आइसी यह थैं तुमारी जो अंकार कर रहे हो तो जीव और ब्रह्म में बहुत भेद है और भगवत प्राप्ति के बाद भी इतना सा भेद रह जाएगा सिर्ष्टी करने का कार्द भगवान स्वयम करेंगे यह भेद भी है अभेद भी है और जीव ततस्त शक्ति है दास है सदा दास रहेगा और भक्ति के द्वारा ही लक्ष की प्राप्ति होगी डिटेल फिर कभी लाडली लाल की रादे